So hello everyone welcome to new video आज की इस वीडियो में हम जान रहे हैं कि BCECE paramedical and polytechnic के प्रोसेस क्या क्या होंगे एडमिशंस के, जो आपको बिहार में अगर पैरामेडिकल करना है पॉलिटेक्निक करना है तो उसका प्रोसेस क्या होगा, उसके रिजल्ट्स कब आएँगे ऑलरेडी प्रोसेस सबको पता चल गया होगा, लेकिन फिर से मैं एक बार रिपीट कर दूँगा। एंड Choice Filling कैसे करना है अलॉटमेंट क्या होता है एडमिशंस कैसे होगा। तो ये सारा टॉपिक को आज हम कवर करने वाले हैं एंड result date भी मैं बताने वाला हूँ एंड में। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि एग्जाम हो चुके हैं पैरामेडिकल एंड पॉलिटेक्निक के, तो उसका रिजल्ट का वेट आप लोग कर रहे होगे। प्रोसेस ये है कि सबसे पहले आपको एक रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा एग्जाम के लिए, एंट्रेंस एग्जाम के लिए। ओके, तो आपको जस्ट इस वेबसाइट पे जाना है एंड एग्जाम के लिए अप्लाई कर देना। ऑलरेडी एग्जाम हो चुका है, उसके बाद से आप देख सकते हो कि रिजल्ट कब आने वाले हैं। तो उसके बाद जब आप एग्जाम दे दोगे तो रिजल्ट आएगा, रिजल्ट में आपको रैंक्स वगैरह देखने को मिलेंगे, आपको आपके मार्क्स वगैरह देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद जो है आपको कॉलेज सेलेक्ट करना है कि कौन से कॉलेज में आपको एक Choice Filling का टाइम आएगा जब आपको चूज करना पड़ेगा कि आप कौन से कॉलेज को ऊपर रखना चाहते हो एंड कौन से कॉलेज को आप नीचे रखना चाहते हो। लेकिन ट्राई करना कि सारे कॉलेज जो है आप फिल करो, अदरवाइज में चांसेस बहुत कम होते हैं कि आपको कॉलेज मिले उसी कॉलेज जो आप चाहते हो। ओके, तो सारे कॉलेज आप फिल कर सकते हो सबसे पहली बात। एंड पॉलिटेक्निक में भी यही करना, सारे कॉलेज फिल करना। सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉलेज या फिर मोस्ट टॉप कॉलेज जो होगा उसको हमेशा ऊपर रखना, टॉप ब्रांचेज होंगे उसको हमेशा ऊपर रखना, ठीक है। नेक्स्ट जब आप Choice Filling कर लोगे तो अलॉटमेंट लेटर का डेट आएगा, जब अलॉटमेंट आपको कॉलेज रैंक के हिसाब से, आपके मार्क्स के हिसाब से कॉलेज अलॉट किया जाएगा। अगर मान लो आपने फर्स्ट मुजफ्फरपुर पॉलिटेक्निक रखा है और वो नहीं आता है तो सेकंड वाला भी आ सकता है, क्योंकि रैंक के हिसाब से वो डिपेंड करेगा। ओके, तो अलॉटमेंट लेटर आने के बाद आपको डेट दिया जाएगा कि आपको इस सेंटर पे रिपोर्ट करना है। सेंटर वगैरह जो है आपको अलॉटमेंट लेटर में दिख जाएगा, आपको सेंटर, कॉलेज का नाम एंड ब्रांचेज आपको यहाँ पे अलॉटमेंट लेटर पे मिल जाएँगे। उसके बाद जो है आपको रिपोर्टिंग सेंटर पे पहुँच के आपको एडमिशंस करवा लेने हैं। एडमिशंस करवाने के बाद आपको अराउंड थर्टीन हंड्रेड, थर्टीन हंड्रेड से फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज लगेगा। एडमिशन कराने टाइम आपको थर्टीन हंड्रेड या फिर फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज लगेगा। एडमिशन कराने के टाइम पे आपके पास दो ऑप्शन होंगे, फर्स्ट एडमिशन कराना या फिर सेकंड अपग्रेडेशन कराना। अपग्रेडेशन में क्या होता है कि अगर आपको कॉलेज से संतुष्टि नहीं है, जो कॉलेज आपको चाहिए वो नहीं मिला, वो कॉलेज ऊपर है, तो आप अपग्रेड करा सकते हो और एक ट्रायल ले सकते हो कि हाँ मे बी आपको वो कॉलेज मिल जाए, क्योंकि सेकेंड राउंड में चांस होता है कि आपको ऊपर वाले कॉलेजेस मिले। तो ट्राई करना कि अपग्रेड कराने का, अपग्रेड ही मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगा, क्योंकि मे भी अगर आप इसमें एडमिशन करा लेते हो और ये भी हो सकता है कि अगला टाइम जो सेकेंड राउंड काउंसलिंग है किसी और को कॉलेज नहीं मिला और आपको मिलने वाला रहा तो आपको नहीं मिल सकता, ठीक है। तो एडमिशन कराने के टाइम पे आपको इतने रुपीज़ लेके जाने हैं, थर्टीन से फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ तक लेके जाने हैं एंड एडमिशन करा लेना है। उसके बाद जो है कॉलेज आपका स्टार्ट हो जो हो जाएगा और आपका सेशन कंटिन्यू हो जाएगा। सारे डिटेल्स मैंने आपको यहाँ पे दे दिए हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और इस वीडियो को शेयर करो अपने पैरामेडिकल एंड पॉलिटेक्निक वाले फ्रेंड्स के साथ। हमने यूजीसी काउंसलिंग का वीडियो भी प्रीवियस वीडियो बनाया था, तो आप उसको भी शेयर कर सकते हो। अभी जो है डेट बताना है, रिजल्ट कब आएगा, तो मैं बता दूं रिजल्ट आपको 17 जुलाई से लेके 22 जुलाई के बीच में आ जाएगा रिजल्ट। 17 जुलाई से 22 जुलाई के बीच में, क्योंकि बिहार है, अगर 17 जुलाई दिया तो वो 22 जुलाई तक पहुंचा ही देगा। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को जरूर लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को शेयर जरूर करना। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।